आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। सबसे पहले अब तक के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज गांधीनगर में चौथे नवीकरणीय ऊर्जा निवेश वैश्विक औद्योगिक सम्मेलन का करेंगे उद्घाटन। कल से प्रारंभ होगा स्वच्छता पखवाड़ा, प्रदेश के सभी इक्यावन हज़ार गाँव खुले में शौच से मुक्त। आज देश के साथ प्रदेश भर में भी मनाई जा रही है ईद मिलाद उन नबी। और प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में हल्की और मध्यम बारिश होने की संभावना। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज गांधीनगर के महात्मा मंदिर में चौथे नवीकरणीय ऊर्जा निवेश वैश्विक औद्योगिक सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे। वे अहमदाबाद से गांधीनगर और गिफ्ट सिटी के बीच अहमदाबाद मेट्रो के दूसरे चरण का भी शुभारंभ करेंगे। प्रधानमंत्री आज पीएम सूर्यघर मुफ़्त बिजली योजना के लाभार्थियों से भी मिलेंगे। आज दिन में प्रधानमंत्री मोदी आठ हज़ार करोड़ रुपए से अधिक की विभिन्न परियोजनाओं की आधारशिला रखेंगे और उद्घाटन करेंगे। इसमें अहमदाबाद और भुज के बीच देश की पहली वंदे भारत मेट्रो ट्रेन शामिल है। इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव शामिल होंगे। मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश में क्लीन और ग्रीन एनर्जी के क्षेत्र में किए जा रहे कार्यों को साझा करेंगे। एक्सपो में मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात, तेलंगाना, राजस्थान, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश राज्य इस समिट में सक्रिय रूप से हिस्सा ले रहे हैं। स्वच्छता ही सेवा अभियान 2024 कल से शुरू होगा और 2 अक्टूबर तक चलेगा। इस वर्ष इसका विषय स्वभाव स्वच्छता संस्कार स्वच्छता रखा गया है। इस अभियान के तहत पर्यटन स्थलों, सार्वजनिक भवनों, व्यावसायिक क्षेत्रों, जलाशयों, चिड़ियाघरों, अभ्यारण्यों और सामुदायिक तथा सार्वजनिक शौचालयों सहित विभिन्न स्थानों पर श्रमदान और सामूहिक रूप से बड़े पैमाने पर सफ़ाई की जाएगी। प्रदेश भर में इस सिलसिले में कई गतिविधियाँ आयोजित की जाएँगी, जिनमें आम लोगों को शामिल किया जाएगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि प्रधानमंत्री के स्वच्छता आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए हमें संस्कार स्वच्छता और स्वभाव स्वच्छता के सिद्धांत पर अमल करना होगा। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत प्रदेश में सत्तर लाख से अधिक घरों में नए शौचालय बने और सभी इक्यावन हज़ार ग्राम तय समय से पहले खुले में शौच से मुक्त घोषित हुए। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि उज्जैन सहकारी दुग्ध संघ की क्षमता में वृद्धि करते हुए इसके उत्पादन क्षमता को दस लाख टन तक बढ़ाया जाएगा। कल सहकारी दुग्ध संघ के कर्मचारी संवाद कार्यक्रम में डॉक्टर यादव ने कहा कि दुग्ध उत्पादन में वृद्धि के साथ बढ़ी हुई मात्रा की खपत के लिए भी कार्य किया जाएगा। फ्रांस की राजधानी पेरिस में आयोजित हुए पैरालंपिक गेम में भारत को पच्चीसवां पदक कांस्य के रूप में दिलवाने वाले मुरली गाँव सीहोर के कपिल परमार ने एक नया रिकॉर्ड अपने नाम करते हुए भारत के पहले खिलाड़ी बन गए हैं, जिन्होंने आज़ादी के बाद पहली बार जूडो खेल में कांस्य पदक दिलवाया। पेश एक रिपोर्ट।
सीहोर के गरीब टैक्सी ड्राइवर के बेटे और दिव्यांग अंतर्राष्ट्रीय जूडो खिलाड़ी कपिल परमार का पैरा ओलंपिक गेम तक जाने का सफर काफी संघर्ष भरा रहा है। जूडो खेल को अपने जीवन का लक्ष्य बनाकर उन्होंने एशियाई खेलों में इसी वर्ग में रजत पदक जीतकर पैरा ओलंपिक जाने का पथ अपने लिए प्रशस्त किया। इस मौके पर कपिल ने आकाशवाणी से खास बात करते हुए कहा कि
पहले तो सीहोर वासियों का और पूरे मीडिया वासियों का धन्यवाद। कोच श्री मनोहर अंजार जी, उनका मार्गदर्शन और माननीय NARENDRAMODI जी का मोटिवेशन, क्योंकि वो हमेशा जाने से पहले बात करते हैं, प्रैक्टिस कैसी चल रही है, जब बात करते हैं आने से बाद अपने यहाँ पीएम हाउस पे बुला के बात करते हैं। उन्होंने मुझे बताया कि आपको पता आपने क्या किया, आपने बहुत हिस्ट्री क्रिएट की। क्योंकि नहीं सर मुझे नहीं पता है, आपने आज तक ब्लाइंड बच्चों में मेडल नहीं आया था, पहले बंदे बने हो जिसने ब्लाइंड बच्चों में मेडल मारा। तो माननीय NARENDRAMODI जी का भी और खासकर मेरे गुरु जी का और मेरे माता पिता का और मेरी जो टीम खड़ी है पीछे, आप सभी का मैं धन्यवाद करता हूँ।
पेरिस पैरा ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाले कपिल परमार को अपनी खेल साधना में जिला प्रशासन का बहुत सहयोग मिला। जिले के कलेक्टर प्रवीण सिंह ने आकाशवाणी से खास बात करते हुए कहा कि
सीहोर जिले के लिए और पूरे मध्य प्रदेश के लिए और पूरे भारत के लिए बहुत ही गौरव की बात है कि हमारे जिले की प्रतिभा जो दिव्यांग है उसके बावजूद और साथ साथ बहुत सारी आर्थिक रूप से जो है कठिनाइयों को उनको सामना करना पड़ा, फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और आज पूरे विश्व में पैरा ओलंपिक में उन्होंने रजत पदक जीता है। ऐसे कपिल परमार जी को मैं बहुत बहुत बधाई शुभकामनाएं देता हूं। हमें पूरी उम्मीद है कि आज कपिल ब्रॉन्ज लेके आए हैं और कल कपिल सिल्वर लेके और उसके बाद में गोल्ड लेके जरूर जिले में आएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
पैरा ओलंपियन दिव्यांग कपिल परमार ने कांस्य पदक भारत की झोली में डाला है। वे अपने जैसे दिव्यांग ही नहीं, पूरे देश के युवा खिलाड़ियों के रोल मॉडल जरूर बन गए हैं। आकाशवाणी समाचार के लिए सीहोर से प्रदीप सिंह चौहान।
समाचारों में अब वक्त एक छोटे से विराम का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन के अवसर पर देश के साथ प्रदेश के विभिन्न भागों में आज ईद मिलाद उन नबी का त्यौहार धार्मिक श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। इस अवसर पर मिलाद महफिल और सीरत सम्मेलनों का आयोजन किया जा रहा है, जिनमें पैगंबर मोहम्मद के जीवन और उनकी शिक्षाओं के बारे में बताया जाता है। इस मौके पर मिलाद जुलूस भी निकाले जा रहे हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मिलाद उन नबी के अवसर पर देश के नागरिकों, विशेष रूप से मुस्लिम समुदाय के लोगों को बधाइयाँ दी हैं। वहीं मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि पैगंबर मोहम्मद साहब ने समाज को शांति, सद्भाव, एकता और सहनशीलता और सहिष्णुता का संदेश दिया।
आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग अपने द्विभाषी साप्ताहिक कार्यक्रम पब्लिक स्पीक में आज रात साढ़े नौ बजे स्वच्छता ही सेवा अभियान के अंतर्गत स्वच्छ भारत का निर्माण सुनिश्चित करने के लिए सरकार की पहल विषय पर परिचर्चा करेगा। कार्यक्रम के दौरान श्रोता टेलीफोन नंबर शून्य एक एक दो तीन चार दो एक शून्य पाँच शून्य और शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 पर विशेषज्ञों से प्रश्न पूछ सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर नौ दो आठ नौ शून्य नौ चार शून्य चार चार पर भी सवाल भेज सकते हैं। पैंतालीसवें शतरंज ओलंपियाड के दौरान सेक्शन में कल बुडापेस्ट में भारतीय टीम ने अजरबैजान के खिलाफ तीन एक से जीत दर्ज की, जबकि महिला टीम ने कजाकिस्तान को पाँचवें दौर में दो दशमलव पाँच एक दशमलव पाँच के अंतर से हरा दिया। ओपन सेक्शन में भारत के गुकेश ने अपने प्रतिद्वंदी ग्रैंडमास्टर आयदिन सुलेमानली पर आसान जीत दर्ज की। इस सप्ताह देश के पूर्वी हिस्से मध्य प्रदेश, कोंकण और गोवा में व्यापक रूप से हल्की से मध्यम वर्षा होने की उम्मीद है। मौसम विभाग ने अगले छह दिनों के दौरान विदर्भ, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, गुजरात और उत्तर प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना व्यक्त की है। मौसम विभाग ने अगले बारह घंटे के दौरान सिंगरौली, सीधी, मऊगंज, शहडोल में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही इंदौर, ग्वालियर, धार, छतरपुर सहित तैंतीस जिलों में कहीं कहीं बारिश होने की संभावना है। उल्लेखनीय है कि भोपाल, ग्वालियर समेत पैंतीस जिलों में बारिश का कोटा पूरा हो चुका है। प्रदेश में अब तक औसत चालीस दशमलव चार इंच बारिश हो चुकी है। और अब कुछ समाचार संक्षेप में। रतलाम में भारतीय जनता पार्टी कल सदस्यता अभियान के साथ सेवा पखवाड़ा मनाएगी। बैतूल ज़िले में कल नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया गया। इसमें लंबित कुल सात सौ तिहत्तर प्रकरणों में राजीनामा द्वारा निराकरण किया गया। नगर निगम भोपाल द्वारा आवारा श्वानों को पकड़कर नसबंदी और एंटी रेबीज टीकाकरण की कार्यवाही निरंतर की जा रही है। पोषण माह के तहत रायसेन ज़िले की सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में जागरूकता गतिविधियों को आयोजित किया जा रहा है। पन्ना में कल एमबीबीएस के दो छात्रों की बाँध में डूबने से मौत हो गई। यह हादसा जिला मुख्यालय से 40 किलोमीटर दूर अजयगढ़ कस्बे के पास स्थित धुआरी बाँध में हुआ। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज गांधीनगर में चौथे नवीकरणीय ऊर्जा निवेश वैश्विक औद्योगिक सम्मेलन का करेंगे उद्घाटन। कल से प्रारंभ होगा स्वच्छता पखवाड़ा, प्रदेश के सभी इक्यावन हज़ार गाँव खुले में शौच से मुक्त। आज देश के साथ प्रदेश भर में भी मनाई जा रही ईद मिलाद उन नबी और प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में हल्की और मध्यम बारिश होने की संभावना। इस समाचार बुलेटिन में आज बस इतना ही। नमस्कार।